Hello everyone, so this is the next video, that is the second video of environment special. अगर आपने पहला नहीं देखा है तो ऊपर आपको मिल जाएगा लिंक, उससे आप क्लिक करके देख सकते हैं। ये दोनों वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके बाद मैं इस पे MCQ video भी बनाऊंगा, ठीक है। तो हम पहले रिकैप करते हैं कि कल हमने क्या देखा था। कल हमने बेसिकली देखा था कि 1992 में क्या हुआ था, रियो कॉन्फ्रेंस हुआ था, यानी कि UNCED हुआ था। इसका फुल फॉर्म होता है United Nation Convention on Environment and Development, ठीक है। बर्ट एंड रिपोर्ट आया था, उसके बाद ये हुआ था, जिसमें कि बेसिकली तीन चीज़ें आई थी सामने। एक बना था UNFCCC यानी कि United Nation Framework Convention on Climate Change, दूसरा बना था कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी और तीसरा बना था United Nation Convention to Combat Desertification. बहुत सारे प्रोटोकॉल उसके अंदर बने थे, जैसे कि UNFCCC के अंदर क्योटो प्रोटोकॉल बना था और CBD के अंदर नगोया और कार्टेजेना बना था। UNCCD के अंदर कोई प्रोटोकॉल नहीं है क्योंकि वो लीगली बाइंडिंग है। फंडिंग मैकेनिज्म तैयार किया गया था जो कि था ग्लोबल Environment फैसिलिटी। ये सब अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो पिछला वीडियो आप देख सकते हैं। और UNFCCC को हमने डिस्कस किया था, उसके अंदर क्या था, क्लाइमेट चेंज को कैसे कॉम्बैट करना है। तो उसके अंदर एक प्रोटोकॉल था जिसका नाम है क्योटो प्रोटोकॉल, जो कि डिफाइन करता है ग्रीन हाउस गैसेस को। छह तरह के ग्रीन हाउस गैसेस को वो रिकॉग्नाइज करता है, वो कौन से होते हैं आपको पता होना चाहिए। उसके बाद एक और कॉन्सेप्ट आया था कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज, यानी कि डेवलप्ड कंट्रीज जो है उनको ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल बनना चाहिए as compare under developed countries. उसके बाद कार्बन ट्रेडिंग क्या होता है, कैसे आप कार्बन क्रेडिट खरीदते हैं या बेचते हैं, वो मैंने समझा दिया था। उसके बाद पेरिस डील जो हुआ था, जो COP21 हुआ था पेरिस में 2015 में, उसके अंदर INDC हुआ था। तो INDC मतलब क्या होता है, इंटेंडेड नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन। तो इंडिया का तीन INDC है, क्या है वो भी मैंने डिस्कस किया था। उसके बाद COP25 जो मैड्रिड में हुआ था स्पेन में लास्ट ईयर, उसमें बहुत सारे रिपोर्ट्स थे, उसको देखना जरूरी था, इसलिए मैंने फिर से वो लिख दिया है, आप देख सकते हैं। पहला है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स, जो कि जर्मन वॉच निकालता है। Again global climate risk report आता है, वो भी जर्मन वॉच का होता है। ओशन डीऑक्सीजनेशन एवरीवन्स प्रॉब्लम, ये रिपोर्ट IUCN द्वारा है। और IPCC ने एक स्पेशल रिपोर्ट निकाला है on ocean and cryosphere in the changing climate. और state of global climate report कौन निकालता है, वर्ल्ड मेटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। और UNEP दो रिपोर्ट के लिए फेमस है, एक पिछले बार पूछा था किसने, हो सकता है दूसरा इस बार पूछते। पहला पूछा था वर्ल्ड Environment रिपोर्ट कौन निकालता है, UNEP। और इमिशन गैप भी UNEP निकालता है। UNEP का फॉर्म होता है United Nation Environment Programme. Now come to अगला पार्ट, वो बोलता है कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। तो ये दूसरा कन्वेंशन था जो हमने डिस्कस किया था, उसके बाद मैंने बोला था कि बाकी दो हम कल करेंगे, तो ये कन्वेंशन आज हम डिस्कस करेंगे। तो biodiversity is a term used to describe the enormous variety of life on earth. ठीक है, ये सिंपल डेफिनेशन है। इसमें एक डेफिनेशन होता है एंडेमिक। आपको टर्म होता है ये एंडेमिक जानना जरूरी है। एंडेमिक होता है कि अगर कोई प्राणी सिर्फ और सिर्फ एक पर्टिकुलर प्लेस पे पाया जाता है तो उसको एंडेमिक बोलते हैं। जैसे कि एक हॉर्नबिल है, नाराकोंडम हॉर्नबिल, वो सिर्फ और सिर्फ जो अंडमान निकोबार आइलैंड है वहाँ पे बगल में एक छोटा सा आइलैंड है, उसी का पार्ट है वो नाराकोंडम आइलैंड, वहाँ पे पाया जाता है, यानी कि वो सिर्फ वहाँ का एंडेमिक है। तो India is endemic to a lot of species जो कि सिर्फ इंडिया में पाए जाते हैं, सिर्फ वेस्टर्न घाट में पाए जाते हैं या हिमालय में पाए जाते हैं या नॉर्थ ईस्ट में पाए जाते हैं। सो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट एक डिफाइन किया जाता है कि जहाँ पे बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा होती है उसको हॉटस्पॉट बोलते हैं। इंडिया में वैसे चार हॉटस्पॉट हैं, कौन कौन से हैं? पहला है हिमालय, जो हिमालयन रेंज है वहाँ पे बहुत सारे ऐसे एंडेमिक स्पीसीज पाए जाते हैं या बायोडाइवर्सिटी बहुत रिच पाई जाती है। दूसरा है वेस्टर्न घाट। वेस्टर्न घाट पैरेलल रन करता है फ्रॉम गुजरात टू केरला। ठीक है, वहाँ पे थोड़ा सा हिली एरिया है और वहाँ पे जंगल बहुत होते हैं, उसमें प्राणी भी बहुत पाए जाते हैं। उसके बाद है द इंडो बर्मा रीजन, यानी कि नॉर्थ ईस्ट आप बोल लीजिए। और लास्ट में Sundaland which is a part of Andaman Nicobar. ये चार बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट इंडिया में हैं। अब कमेटी का नाम है दो, एक है माधव गाडगिल कमेटी और दूसरा है कस्तूरी रंगन कमेटी। ये दोनों ही डील करते हैं वेस्टर्न घाट से। उसके बाद है प्रोटोकॉल, यानी कि सीबीडी जो है उसके अंदर दो प्रोटोकॉल है, वो इम्पॉर्टेंट है। तो पहला प्रोटोकॉल है कार्टेजेना प्रोटोकॉल। ये प्रोटोकॉल है कि खासकर जेनेटिकली मॉडिफाइड या एलएमओ जो जिसको बोलते हैं या जीएमओ जो बोलते हैं, वैसे प्लांट्स या एनिमल्स जो होते हैं उनका नेगेटिव इम्पैक्ट ना पड़े बायोडाइवर्सिटी पे, इसके लिए ये प्रोटोकॉल बनाया गया है। कुछ रूल्स हैं, कुछ रेगुलेशंस हैं। The biosafety protocol seeks to protect biological diversity from potential risk posed by genetically modified organism resulting from modern biotechnology. तो ये कार्टेजेना प्रोटोकॉल हो गया। दूसरा है नगोया प्रोटोकॉल। ये बोलता है the Nagoya protocol on access to genetic resources and fair and equitable sharing of benefit arising from their utilization. यानी कि इसका मतलब ये है कि जैसे बहुत सारी कंपनीज होती हैं फॉरेन की, वो आती है इंडिया में, और इंडिया में जैसे जैसे अश्वगंधा हो गया, एक ऐसा मेडिसिन है जो हमारे यहाँ कई सदियों से यूज हो रहा है। अब उसको अगर कोई बाहर की कंपनी आके पेटेंट करा लेगी तो जो लोग उसको उगाते हैं उनको क्या बेनिफिट मिलेगा? कुछ नहीं। तो ये प्रोटोकॉल के अंदर ये प्रोविजन बनाया गया है कि जो बेनिफिट है वो शेयर हो। ठीक है, बाहर की कंपनी आती है, अगर उससे बिजनेस करती है तो उसमें खराबी नहीं है, लेकिन उसको परमिशन लेना पड़ेगा और परमिशन लेने के बाद जो प्रॉफिट उसको होगा उसका कुछ परसेंट ऑफ प्रॉफिट शेयर करना पड़ेगा। सो बेसिकली इसके लिए एक बॉडी बनाई गई है, नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी।
ये क्या करता है? इसका काम है to implement the provisions under the Biological Diversity Act 2002 after India signed Convention on Biological Diversity in 1992। यानी कि सीबीडी इंडिया ने साइन किया 1992 में, जो कि उसी समय बना था। उससे 10 साल के अंदर इंडिया को एक बॉडी बनानी थी, तो उसने एक एक्ट बना के एक बॉडी बना दिया। बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट आया 2002 में, उसके अंदर एक बॉडी बनी नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी। और ये क्या करता है? ये करता है कि ये परमिशन देता है कि आप यहाँ रिसर्च कर सकते हैं, पेटेंट करा सकते हैं और कैसे इक्विटेबल शेयरिंग कर सकते हैं, जो कि नगोया प्रोटोकॉल में है। नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी का हेडक्वार्टर कहाँ है? चेन्नई में है। अब अगला है यूएनसीसीडी। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि सीओपी 14 जो था वो हुआ था दिल्ली में, बेसिकली नोएडा में हुआ था, लेकिन दिल्ली बोलते हैं, दिल्ली में हुआ था 2019 में, यानी कि अगर डेट वाइज जाए तो जनवरी 2020 में हुआ था। The United Nation Convention to Combat Desertification is a convention to combat desertification and mitigate the effect of drought through national action programs. ये लीगली बाइंडिंग है, इसलिए इसका कोई प्रोटोकॉल नहीं है। थीम क्या था इस पर जो हुआ था? Restore land and sustain future, ये इंपॉर्टेंट है। सो, अब हम डिस्कस करेंगे कुछ अदर इंपॉर्टेंट कन्वेंशंस। पहला है सीएमएस, दूसरा है वियना कन्वेंशन, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल और किगाली एग्रीमेंट, तीसरा है रामसर कन्वेंशन। ये तीन चीज हम डिस्कस करेंगे। पहले सीएमएस जो था उसका सीओपी 13 कहाँ हुआ था? गांधीनगर इंडिया में हुआ था। कब हुआ था? 17 से 22 फरवरी में। आगे हम डिस्कस करते हैं इसका an environmental treaty of United Nations, ये इंपॉर्टेंट है, ये यूएन का ट्रीटी है that provides a global platform for the conservation and sustainable use of territorial aquatic avian migratory animals and their habitat. अब सीएमएस जो होता है उसको बॉन कन्वेंशन भी बोलते हैं क्योंकि ये बॉन जर्मनी जो है वहां पे साइन हुआ। COP 13 was held at Gandhinagar in Gujarat in 2020. Theme क्या था इसका? मैंने अपने Telegram चैनल पे भी ये शेयर किया था। इसका थीम था migratory species connect the planet and we welcome them home. उसके बाद दूसरा पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि इसका मैस्कॉट कौन था। तो जैसा आपको देखा होगा कि एक बर्ड है जो इसकी मैस्कॉट है, ये बर्ड का नाम क्या है? Great Indian bustard. Great Indian bustard से जी आई बी लेते हैं और लास्ट में आई लगा देते हैं, तो मैस्कॉट का नाम होता है जीबी या गिबी, जो भी बोलिए। तो ये इसका मैस्कॉट था। उसके बाद दूसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि इसका जो पोस्टर था उसमें आपने गोल जो बना हुआ है वो देखा होगा, इसको क्या बोलते हैं बेसिकली, या ये किससे डेराइव्ड है। कोलम जो है वो साउथ में बनाया जाता है। कोलम एक तरह का रंगोली होता है जो कि हर एक दिन साउथ में बनाया जाता है, तो ये कोलम से डिराइव्ड है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बारे में जो कि 1987 में बना था। बेसिकली हुआ क्या था, पहले एक वियना कन्वेंशन आया था, बाद में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आया था। आप जैसा फिगर में देख रहे होंगे, आपको दिख रहा होगा कि 1980s के आसपास में शुरुआत हो गई थी ओजोन डिप्लीशन की। और डिप्लीट करते करते ओजोन बहुत जल्दी डिप्लीट हो रहा था। कहाँ पे? खासकर जो पोल होते हैं ना अंटार्कटिका, वहाँ पे, और जो नॉर्थ पोल है वहाँ पे भी। तो यहाँ पे जो फोटो आपको दिख रहा है वो अंटार्कटिका के पास का फोटो दिख रहा है। तो वहाँ होल होना शुरू हो गया। तो अगर ज़्यादा बड़ा होल हो जाएगा तो क्या होगा, यूवी रेज जो होते हैं वो पेनिट्रेट कर पाएंगे अर्थ के एटमॉस्फेयर को, और अगर यूवी रे पेनिट्रेट कर गए तो हमें स्किन कैंसर हो सकता है। तो ये हमारे लिए खतरा वाला सिग्नल था। इसके लिए इस ओजोन लेयर को भरने के लिए या ओजोन होल को भरने के लिए ये पहले वियना में एक कन्वेंशन हुआ। जैसे मैंने पहले बताया था, पहले क्या होता है कन्वेंशन, उसके बाद क्या होता है प्रोटोकॉल। तो वियना में एक कन्वेंशन होता है और उसी के थ्रू एक प्रोटोकॉल बनाया जाता है जिसका नाम है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। अगर ये क्वेश्चन आएगा कि वियना कन्वेंशन किससे रिलेटेड है तो ओजोन से, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे रिलेटेड है ये भी ओजोन से। ओजोन का यूनिट क्या होता है मेजरमेंट का, ये भी पता होना चाहिए। ये होता है Dobson. From 1971 onwards there is a sharp decrease in ozone, जो आपको फिगर में दिख रहा होगा, due to the use of CFCs in jet refrigerators and aerosol etcetera which releases chlorine radical. CFC क्या होता है? क्लोरोफ्लोरो कार्बन। इससे क्लोरीन रेडिकल निकलते हैं जो कि ओजोन से जाकर रिएक्ट कराते हैं और ऑक्सीजन बना देते हैं। यानी कि ओजोन जो होता है O3 होता है, उसको O2 में कन्वर्ट कर देते हैं, तो जिससे क्या होता है उसका लेयर जो है खत्म हो जाता है। Due to this protocol condition is steadily improving. ये जो प्रोटोकॉल साइन हुआ उसके बाद धीरे धीरे इंप्रूवमेंट हो रहा है, जो कि आपको दिख रहा होगा। CFC were replaced by HFC hydrofluorocarbon, क्योंकि क्लोरीन रेडिकल हटाना था। अब ओजोन बेसिकली दो तरह का होता है, एक होता है ट्रोपोस्फेरिक ओजोन जो कि हमारे लेयर पे होता है, दूसरा होता है स्ट्रेटोस्फेरिक ओजोन। तो स्ट्रेटोस्फेरिक ओजोन अच्छा ओजोन होता है, जबकि ट्रोपोस्फेरिक ओजोन एक तरह का पॉल्यूटेंट होता है, which combines with ozone to make O2। Now what are ozone depleting substances, ये आया था लास्ट ईयर क्वेश्चन। एक तो होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन और हेलोन्स जो होते हैं, इस ग्रुप के जो एलिमेंट्स होते हैं वो सारे होते हैं, जैसे कि chlorine radical, fluorine radical etcetera. The concern to save ozone layer led to Vienna Convention in 1986 under which Montreal Protocol came into force. It is the first universally ratified treaty of United Nation. उसके बाद है International Day for Preservation of Ozone Layer, कब मनाया जाता है इसको? 16th of September. Then CFC was replaced by HFC. उसके बाद है कि प्रॉब्लम विथ HFC भी हो गया, क्योंकि वो जो है एक पोटेंट ग्रीन हाउस गैस है। जो CFC था वो प्रॉब्लम था ओजोन के लिए, तो उसको हटा के हम हाइड्रोफ्लोरोकार्बन लाते हैं। लेकिन हाइड्रोफ्लोरोकार्बन अपने आप में एक डेंजर है, क्योंकि वो बहुत बड़ा ग्रीन हाउस गैस है। It does not harm the ozone layer but is a highly potential green house gas which causes global warming. तो अभी रिसेंटली न्यूज आया था कि इंडिया फेज्ड आउट हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन, मतलब उसका एक वैरायटी था उसको फेज आउट किया था, ठीक है।
2019 में the Kigali Amendment to Montreal Protocol came into force. Under the Kigali Amendment countries promise to reduce the use of hydrofluorocarbon by more than 80% over next 30 years. उसके बाद है रामसर कन्वेंशन, ये भी इंपॉर्टेंट है। Convention to protect wetland named after city Iran. ठीक है, रामसर क्या है? एक सिटी है ईरान में, और ये कन्वेंशन किस लिए है? वेटलैंड जो होते हैं उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। उसके बाद है कि मोंट्रियक्स रिकॉर्ड क्या होता है। तो मोंट्रियक्स रिकॉर्ड जो होता है रामसर कन्वेंशन के अंदर ही एक रिकॉर्ड होता है। इट इज़ अ रजिस्टर जहाँ पे वैसे साइट्स को लिखा जाता है जिसका खतरा कुछ ज़्यादा है, जिसमें इकोलॉजिकल चेंजेस कुछ ज़्यादा आए हैं कुछ दिनों में। Currently two wetlands of India are in Montreux record. कौन कौन से हैं? पहला है केवलादेव नेशनल पार्क और दूसरा है लोकटक लेक। केवलादेव नेशनल पार्क जो है इसको भरतपुर नेशनल पार्क भी बोलते थे, ये कहाँ पे है? राजस्थान में है। और दूसरा जो है लोकटक लेक वो कहाँ पे है? मणिपुर में है। चिल्का लेक जो है वो भी पहले इसमें था, लेकिन उसका कंडीशन जब ठीक हुआ तो उसको रिमूव कर दिया गया। The Ramsar Convention works closely with Bird Life International, यानी कि बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के साथ मिलकर ये काम करता है। लेकिन in India Bombay Natural History Society यानी कि BNHS is the partner of Bird Life International. तो बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी चूंकि बॉम्बे में है और बहुत ही पुराना है तो थोड़ा इंपॉर्टेंट है इसके बारे में जानना। इसका एक मैगजीन आता है जिसका नाम होता है हॉर्नबिल। उसके बाद जो मैंने यहाँ दिखाया था मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड में, एक तो है केवलादेव नेशनल पार्क और दूसरा है लोकटक लेक। तो ये जो लोकटक लेक है वहीं पे एक नेशनल पार्क है उस लेक के ऊपर जिसका नाम है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क और ये मणिपुर में है। It is the only floating national park in the world. कहीं पे भी वर्ल्ड में फ्लोटिंग नेशनल पार्क नहीं है, सिर्फ केबुल लामजाओ नेशनल पार्क जो है वो फ्लोटिंग नेशनल पार्क है जो कि मणिपुर में है। किस लेक के ऊपर? लोकटक लेक के ऊपर। दो चीज़ और जरूरी है, यहाँ एक तरह का डियर पाया जाता है जो कि इंडेंजर्ड है और सिर्फ यहीं पाया जाता है, इंडेमिक है, उसका नाम है संगाई डियर या फिर ब्रो एंटलर डियर। और ये डियर कहाँ पाया जाता है? तो फुमडीज में ये कभी कभी जाके डांस करता है, इसलिए इसको डांसिंग डियर भी बोलते हैं। So this is also very important, a question might come. उसके बाद है न्यू साइट्स जिसको इंक्लूड किया गया है रामसर कन्वेंशन में। पहला है कांवरताल लेक जो कि बिहार में है, मतलब 2020 में इसको ऐड किया गया था। दूसरा है असान बराज जो कि उत्तराखंड में है, असान बराज। तीसरा है लोनार लेक जो कि महाराष्ट्र में है। उसके बाद है सुर सरोवर जो कि यूपी में है। उसके बाद है सोकार लेक जो कि लेह लद्दाख में है। ये सारा ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको 2020 में जो है रामसर लिस्ट में डाला गया है। सो, इन सभी में जो है लोनार लेक जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि लोनार जो लेक है वो कैसे बना है? एक मेटियोर के धरती पे गिरने से बना है। महाराष्ट्र में ये लोकेटेड है और उसका जो कलर हुआ करता था वो ग्रीन था, जैसा सभी लेक का होता है कि वहाँ पे ग्रोथ हो जाता है अलगी का और वह ग्रीन हो जाता है हल्का ब्लूम होके। लेकिन अभी कुछ हुआ, कुछ बैक्टीरिया या कुछ पता नहीं अननोन रीजन के कारण वो पिंक हो गया, तो इसलिए भी ये न्यूज़ में था, तो हो सकता है इस पे क्वेश्चन आ जाए। So this was all for today. हमने ग्लोबल पर्सपेक्टिव ऑलमोस्ट देख लिया है, अब जो है इंडियन पर्सपेक्टिव हम देखेंगे और रिसेंट डेवलपमेंट्स पे एमसीक्यू भी देख लेंगे।